जनसांख्यिकी असंतुलन मेरी नजर हिंदू मुसलमान का मुद्दा नहीं है, ये नेशनल सिक्योरिटी का कंसर्न है। इंडिया को कैसे, इसमें तो ये भी रिपोर्ट में ये भी बताया आशंका है कि जैसे चिकन नेक है, ऐसे ही मुस्लिम पट्टी बनाने की है, मुस्लिम गलियारा बना दिया जाएगा जो सीधा पाकिस्तान में घुसेगा। ये भी एक मुस्लिम गलियारा भी बनाने की कोशिश है। कहने को हिंदू राष्ट्र है, कहा जाता है हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र, बॉर्डर मुस्लिम होते जा रहे हैं।
देखिए,
फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट मुझे सर वो दो वाली रिपोर्ट याद है, उसमें लिखा था कि हमको सिर्फ दस परसेंट मुसलमान साथ आ जाए तो डरपोक हिंदुओं को घुटने पर ले आएंगे। ये पीएफआई की रिपोर्ट थी, पीएफआई को लेकर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
फिफ्टी परसेंट अश्विनी उपाध्याय, हैरानगी आपको।
आप जो बहस कर रहे हैं बहुत ही गंभीर विषय बहस कर रहे हैं, इसलिए मैं देश के सभी दर्शकों से कहूंगा जो लोग इस समय देख रहे हैं, खासतौर पे आज के इस एपिसोड को अपने रिश्तेदारों को, नातेदारों को जरूर भेजें पूरे देश में। 2017 मैंने पीआईएल फाइल किया था, उस समय मैंने कहा था कि पांच करोड़ घुसपैठिए आ चुके हैं। अगर डिस्ट्रिक्ट वाइज देखें, जैसा आज आपने कैलकुलेशन बताया, तो आज आपने ये बताया बंगाल की बात किया, असम की बात किया। बंगाल के चौदह जिले पूरी तरीके से डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है, असम के नौ जिलों की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है, झारखंड के तीन जिलों की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है, बिहार के छह जिलों की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है।
एक बार दोबारा से बता दीजिए, बंगाल के चौदह, हाँ, हाँ हाँ, हाँ हाँ,
बंगाल के चौदह, असम के नौ, झारखंड के चार, बिहार के छह,
बिहार के छह, अच्छा,
छह और यूपी के सोलह, सोलह जिलों की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है।
अच्छा जी, ये सात जिलों में जो बत्तीस फीसद बढ़ी है, इसके अलावा आप सोलह बता रहे हैं, ठीक है।
मैं और बता रहा हूं, इसके अलावा आपने गुजरात का नाम नहीं लिया। गुजरात में कच्छ, भरूच, हाँ,
रिपोर्ट में नाम नहीं है गुजरात का, इसलिए मैं रिपोर्ट ऑथेंटिक है वही बोल रहा हूं सिर्फ।
कच्छ और भरूच की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है। द्वारका, जहां हमारा चारों धाम में से एक धाम हमारा द्वारका जी है, जहां सब लोग हम एक धाम अपना धाम करने जाते हैं, द्वार द्वारका से भेंट द्वारका जाइए, पूरी डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है। ये पूरी प्लान्ड वे में हो रही है। आपके उत्तराखंड के उत्तर काशी वाला एरिया, जो बॉर्डर के एरिया, वहां की डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है। बड़े प्लान्ड वे में बसाए जा रहे हैं। मैं बार बार कह रहा हूं,
बसाए जा रहे हैं कैसे? घुसपैठ, घुसपैठ है ये, ये घुसपैठ ही है।
घुसपैठ, घुसपैठ हो रही है। और ये हो कैसे रहा है इसको समझिए आप। जिस खेत में आप बाड़ नहीं लगाओगे, आवारा जानवर आके बैठेंगे। जिस घर में आप बाउंड्री नहीं बनाओगे, आवारा कुत्ते आके बैठेंगे। इसी तरीके से जिस देश का बॉर्डर फेंसिंग एरिया स्ट्रिक्ट नहीं होगा, तगड़ा नहीं होगा, विजिलेंट तगड़ा नहीं होगा, और वहां पे फेंसिंग अच्छी नहीं होगी, पूरा कंप्लीट वो नहीं रहेगा, स्वाभाविक सी बात है वहां घुसपैठी, और खासतौर पर तब जब एक प्लान्ड वे में घुसपैठियों को अंदर किया जा रहा हो।
हम्म हम्म
बंगाल से, बंगाल से टूरिस्ट में एज ए टूरिस्ट लोग बैठते हैं बसों में, वो बसें जाती हैं कभी द्वारका, कभी राजस्थान, कभी अजमेर, कभी मुआत, और वापस खाली आती है।
और वापस खाली आती है क्या?
जाती भर के हैं और वापस खाली आती है। असम से बसें चलती हैं, बंगाल से बसें चलती हैं, झारखंड से बसें, बिल्कुल प्लान्ड है।
आप कह रहे हैं सब प्लान्ड है।
जो जो पीएफआई का प्लान है ना 2017, 2047, उसको कोई भले हवा हवाई माने, मैं उसको बहुत गंभीरता के साथ लेता हूं।
मिश्रा जी, आप मिश्रा जी, हाँ हाँ, हम्म हम्म
इसीलिए मैंने 2017 में अब से पांच साल पहले मैंने पीआईएल फाइल करके सुप्रीम कोर्ट में कहा था पांच करोड़ आ गए हैं, इनको जल्दी निकालिए, वहां रोकिए। और ये घुसपैठ का
ये सर, ये जो अभी आप बता रहे हैं, ये जो प्लान है दो का है, ये जिस स्पीड से चल रहे हैं मेरे को लग नहीं रहा पच्चीस साल लगेंगे।
ये बिल्कुल सीरियस है, बिल्कुल सीरियस प्लान है ये,
ये पच्चीस साल लगने वाले नहीं है, तो पंद्रह में ही हो जाएगा शायद टारगेट पूरा।
बहुत स्वाभाविक सी बात है।